Welcome back to my channel solutions for you. Hope you are doing well. आज की वीडियो जॉब की रिलेटेड वीडियो रहने वाली है, जहां पे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि BSF recruitment 2023 की तरफ से ट्रेड्समैन की यहाँ पे जो जॉब्स निकली है, more than 1200 jobs all over India, जहाँ पे आपकी Educational Qualification 10th रहने वाली है। ऑलरेडी आपने जो इसकी नोटिफिकेशन है वो पढ़ ली होगी। हम ये जो नोटिफिकेशन है टेलीग्राम चैनल में आपके साथ शेयर करेंगे। आप वहाँ से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद जो भी आपने डिटेल्स है वो आप चेक कर सकते हो। इस वीडियो में हम आपसे लाइव डिस्कस करेंगे कि आपने कैसे फॉर्म को फिल करना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our channel. अगर वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें कि अप्लाई कैसे करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी जाएगी, आपने उस लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऐसा इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद आपने अपनी वेबसाइट में स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, constable tradesman exam 2023 in BSF. Last date जो इस फॉर्म का है वो 27 मार्च रहने वाला है। अप्लाई करने के लिए आपने यहाँ पे अप्लाई here पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऐसा इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। आपने यहाँ पे सबसे पहले अपना जो कैंडिडेट्स नेम है वो आपने यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद जो मोबाइल नंबर है वो आपने टाइप करना है। ईमेल आईडी जो आपकी है वो आपने यहाँ पे टाइप करनी है। ईमेल आईडी टाइप करने के बाद आपने यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है, जो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भेजा जाएगा। ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे आया होगा, आपने वो जो ओटीपी है यहाँ पे टाइप करना है। ओटीपी टाइप करने के बाद आपने यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे आधार कार्ड सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपने यहाँ पे जो आधार कार्ड का नंबर है वो यहाँ पे देना है। और अगर आपके पास आधार नहीं है, आपने यहाँ पे पासपोर्ट, पैन कार्ड जो भी कार्ड है उसके बाद आपने यहाँ पे जो डिटेल्स है आधार कार्ड की और पैन कार्ड की वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन, आपने कैलेंडर में से अपना डीओबी जो है वो सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपने यहाँ पे क्या करना है कि कैलेंडर से आपने अपना ईयर जो है वो सिलेक्ट करना है। ईयर सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे जो मंथ है वो सिलेक्ट करना है और उसके बाद डे आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप आपकी जो एज है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो हो जाएगी और उसके बाद नेशनलिटी आपने सिलेक्ट करनी है और उसके बाद जो आपका फादर्स नेम है वो आपने यहाँ पे देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे मदर्स नेम देना है। परमानेंट आइडेंटिफिकेशन मार्क आपकी बॉडी पे कहाँ पे है वो आपने यहाँ पे देना है। उसके बाद आपका जेंडर क्या है वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। आप मैरिड है कि अनमैरिड वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। डिटेल्स फिल करने के बाद आपने यहाँ पे डोमिसाइल की डिटेल्स देनी है कि do you have domicile certificate yes और नो, वो आपने यहाँ पे क्लिक करना है।
डोमिसाइल डिटेल में अगर आपके पास डोमिसाइल है वो आपने सिलेक्ट करना है, डोमिसाइल स्टेट क्या है, उसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर आपने यहाँ पे प्रोवाइड करना है। उसके बाद कैटेगरी के बारे में रिलीजन कौन सा है आपका, कैटेगरी कौन सी है आपकी, और उसके बाद आपने यहाँ पे मेंशन करना है क्या आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय रहे हो, डिपार्टमेंटल और डायरेक्टर एंट्री है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। मेंशन करने के बाद यहाँ पे डिसेबिलिटी के बारे में पूछा गया है, आपने येस और नो में आंसर करना है। Same ex service man and departmental के बारे में यहाँ पे पूछ गया है। उसके बाद आपने यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जो अपना परमानेंट एड्रेस है वो यहाँ पे देना है। पिन कोड क्या है आपका वो आपने यहाँ पे देना है। उसके बाद स्टेट कौन सी है आपकी वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। स्टेट मेंशन करने के बाद आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। डिस्ट्रिक्ट मेंशन करने के बाद आपने यहाँ पे विलेज का नेम जो है वो यहाँ पे देना है। पुलिस स्टेशन कौन आता है आपका वो आपने यहाँ पे देना है। और उसके बाद आपने यहाँ पे जो पोस्ट ऑफिस आपका आता है वो आपने यहाँ पे डिटेल देनी है। डिटेल देने के बाद अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तब जाके आपने यहाँ पे टिक पे क्लिक करना है। टिक पे क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल्स ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगी है। उसके बाद आपने यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एनसीसी के रिलेटेड डिटेल्स, अगर आपने एनसीसी किया है यस अदरवाइज नो। उसके बाद कोई सपोर्ट्स अचीवमेंट आपने की है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, स्कूल लेवल यूनिवर्सिटी लेवल वो आप मेंशन कर सकते हो। उसके बाद हाइट के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, आपने एज पर नोटिफिकेशन यहाँ पे जो हाइट है वो यहाँ पे देनी है। Then you are available for this job. Otherwise अगर आपकी हाइट और चेस्ट मैच नहीं कर रहा है then you can not apply for this job. Height chest देने के बाद आपने यहाँ पे जो है इन सेंटीमीटर्स आपने यहाँ पे हर कोई चीज़ देनी है। उसके बाद ब्लैक लिस्ट के बारे में कोई क्रिमिनल केस है यस अदरवाइज नो पे क्लिक करना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल्स देनी है। सबसे पहले आपने यहाँ पे जो अपना मैट्रिक है वो सिलेक्ट करना है, सर्टिफिकेट नंबर देना है, ईयर ऑफ पासिंग क्या रहा है आपके मैट्रिक का वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो स्टेट है वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है और उसके बाद जो आपने बोर्ड दिया है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है और उसके बाद ऐड पे यहाँ पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स है यहाँ पे शो हो जाएगी। अगर आपने ट्वेल्थ भी करा है आपने यहाँ पे सेम डिटेल्स यहाँ पे क्लिक करनी है और उसके बाद आपने यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जो है नेक्स्ट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। वर्क एक्सपीरियंस अगर आप एम्प्लॉयड हो तब जाके आपने यहाँ पे येस करना है और येस करने के बाद जो आपकी एम्प्लॉयमेंट एक्सपीरियंस है वो आपने यहाँ पे डिटेल्स देनी है, सेव पे क्लिक करना है। अदरवाइज आपने यहाँ पे नो पे क्लिक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। और लास्ट में आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट्स डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपने यहाँ पे अपलोड करने हैं। सबसे पहले आपने अपना अपलोड फोटोग्राफ करना है जिसका साइज़ यहाँ पे 30 के बी टू 100 के बी का होना चाहिए। उसके बाद जो साइन का साइज़ यहाँ पे 20 टू 50 के बी का होना चाहिए। उसके बाद जो मैट्रिकुलेशन की सर्टिफिकेट है उसका साइज़ यहाँ पे 30 टू 100 के बी का होना चाहिए। और उसके बाद अगर आपने कोई अदर अचीवमेंट जैसे सपोर्ट्स अचीवमेंट की है उसकी जो सर्टिफिकेट है वो आपने यहाँ पे अपलोड करनी है। अपलोड करने के बाद आपने यहाँ पे I do hereby declare पे क्लिक करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पोस्ट के रिलेटेड पूछा जाएगा कि आपने किस पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करना है। आपने यहाँ पे वो पोस्ट जो है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद उस पोस्ट के रिलेटेड आपको यहाँ पे पूछा गया है वो डिटेल्स आपने फिल करनी है। जैसे कि जो भी डिटेल्स है वो आपकी यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद आपने यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है वो अपलोड करनी है और सेव एंड नेक्स्ट पे आपने यहाँ पे क्लिक करना है। लास्ट में सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद जो आपकी प्लेस है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद सेंटर प्रेफरेंस आपने कहाँ का देना है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। जो भी आपका नियरेस्ट सेंटर होगा वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो total amount for general category वो वन फोर्टी सेवन रुपीज़ दिखा रहा है। आपने यहाँ पे आई हेयर बाय डिक्लेयर पे क्लिक करने के बाद पे नाउ पे क्लिक करना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पे जो पेमेंट का ऑप्शन है वो पेमेंट आपने यहाँ पे करनी है through credit card, debit card, net banking, Paytm wallet और उसके बाद आपने यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। This is all regarding BSF recruitment 2023। During video अगर आपको कोई भी इशू रहता है आप डायरेक्ट हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, हम विद इन आवर आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। Thanks.